नमस्कार, मैं Arpit Suman, Assistant Professor Mahila College Chaibasa. आज मैं B.Ed Sem-2 के लिए जो टॉपिक लेकर आई हूँ वो Paper-3 के Unit-4 से है। Group based teaching learning mode, समूह आधारित शिक्षण अधिगम मोड Part-1। इसके पहले हम लोगों ने देखा था face to face teaching learning mode, distance mode and individualise teaching learning mode. आज हम देखेंगे समूह आधारित शिक्षण अधिगम मोड Part-1। तो आइए आज के टॉपिक को शुरू करते हैं। समूह आधारित शिक्षण अधिगम mode, group based teaching learning mode. समूह में रहकर बालक को गतिज ऊर्जा मिलती है, जिससे उसकी कार्य क्षमता बढ़ती है। उसकी गतिशीलता पर समूह में अनुकरण और प्रतिस्पर्धा का प्रभाव पड़ता है। विद्यालय में कक्षा कक्ष शिक्षण अधिगम में सामूहिक रूप से शिक्षण कार्य होता है। यह पारंपरिक शिक्षण अधिगम है जिसमें कक्षा की गति सभी छात्रों के अनुरूप होती है। इसमें सामाजिक मेलजोल, विचारों का आदान-प्रदान होता है। कक्षा समूह के सभी छात्र एक दूसरे को प्रभावित करते हैं। समूह आधारित शिक्षण अधिगम मोड, यह नाम से स्पष्ट है कि शिक्षण अधिगम की प्रक्रिया समूह पर आधारित होती है। समूह में रहकर बालक को गतिज ऊर्जा मिलती है, पोटेंशियल एनर्जी मिलती है। चूँकि समूह में बहुत सारे बालक होते हैं, एक दूसरे को देखकर वो सीखते हैं, उनकी कार्यक्षमता बढ़ती है, वर्क एफिशिएंसी बढ़ती है। कैसे कि समूह में बहुत सारे छात्र होते हैं और एक दूसरे को देखकर उनमें अनुकरण यानी देखकर सीखना और प्रतिस्पर्धा का प्रभाव पड़ता है, कंपटीशन भावना बढ़ती है। इस कारण से उनमें कार्यक्षमता बढ़ती है, ऐसा कहा गया है। विद्यालय में जो क्लासरूम टीचिंग होता है वह सामूहिक रूप से ही होता है। यह एक पारंपरिक शिक्षण अधिगम है जो बहुत पहले समय से चलती चली आ रही है। इसमें कक्षा की गति सभी छात्रों के अनुरूप होती है, किसी एक छात्र विशेष को लेकर नहीं, बल्कि सभी छात्र को देखकर ही कक्षा की गति होती है। इसमें सामाजिक मेलजोल, विचारों का आदान-प्रदान होता है। कक्षा समूह के सभी छात्र एक दूसरे को प्रभावित भी करते हैं। तो इस तरह से यह स्पष्ट है कि समूह आधारित शिक्षण अधिगम मोड पारंपरिक शिक्षण अधिगम है जिसमें कक्षा की गति छात्र के अनुरूप होती है। समूह आधारित शिक्षण अधिगम के लाभ, advantage of group based teaching learning mode. अब हम देखेंगे कि समूह आधारित शिक्षण अधिगम के कौन-कौन से लाभ हैं। सबसे पहले है सामाजिकता का विकास, डेवलपमेंट ऑफ सोशेबिलिटी।
समूह आधारित शिक्षण अधिगम के द्वारा छात्रों में सामाजिकता का विकास होता है। समूह में रहकर ही छात्र दूसरे की मदद करना, सहयोग करना, मिलजुल करके रहना इत्यादि सामाजिक गुणों का विकास कर पाते हैं। अर्थात समूह आधारित शिक्षण अधिगम के द्वारा छात्रों में सामाजिकता का विकास होता है। नेक्स्ट है प्रेरणा प्राप्त करना, इंस्पायर होना। समूह में छात्र एक दूसरे का अनुकरण भी करते हैं, प्रतिस्पर्धा की भावना भी उनमें पाई जाती है। अर्थात जो छात्र क्लास में फर्स्ट आता है उसे देखकर दूसरे छात्र भी क्लास में फर्स्ट होना चाहते हैं, यानी कि अभिप्रेरित होते हैं। नेक्स्ट है मानसिक क्रियाओं का विकास। समूह आधारित शिक्षण अधिगम के द्वारा छात्रों में मानसिक क्रियाओं का विकास होता है। इसके बारे में हमने पहले भी चर्चा की कि समूह में छात्र एक दूसरे का अनुकरण करते हैं, उनमें प्रतिस्पर्धा की भावना भी आती है और इन्हीं कारणों से मानसिक क्रियाओं का विकास होता है। नेक्स्ट है आत्म त्याग की भावना का विकास, सेल्फ सेक्रीफाइस करना। आप लोग स्वयं भी इस चीज़ को महसूस कर सकते हो कि जब आप समूह आधारित शिक्षण अधिगम के अंतर्गत अधिगम करते हो तो कभी-कभी आवश्यकता के अनुसार अपने फ्रेंड की मदद करते हो और उसके लिए सेक्रीफाइस भी करते हो, और यह समूह आधारित शिक्षण अधिगम मोड के अंतर्गत ही हो सकता है। नेक्स्ट पॉइंट है कार्य कुशलता की प्राप्ति। समूह में छात्र एक दूसरे को देखकर सीखते हैं, यानी अनुकरण करते हैं, उनमें प्रतिस्पर्धा की भावना भी विकसित होती है। इस कारण से धीरे-धीरे वो कार्यकुशल हो पाते हैं, यानी कि उनके कार्य करने की क्षमता बढ़ जाती है, स्किल्ड हो जाते हैं। सहयोग की भावना का विकास। समूह आधारित शिक्षण अधिगम के द्वारा छात्रों में सहयोग की भावना का विकास होता है। समूह में रह करके छात्र एक दूसरे को सहयोग करना सीख जाते हैं। नेक्स्ट है प्रतियोगिता की भावना का विकास। पिछले स्लाइड में हमने यह देखा ही है कि समूह में रहकर छात्रों में अनुकरण तथा प्रतिस्पर्धा की भावना विकसित होती है, अर्थात प्रतियोगिता की भावना विकसित होती है। नेक्स्ट है नेतृत्व के गुणों का विकास। लीडरशिप क्वालिटी डेवलप करती है। समूह में रह करके ही छात्र एक अच्छा नेता बन सकता है और स्वयं में नेतृत्व के गुणों को विकसित कर सकता है। इसे आप सबों ने लीडरशिप चैप्टर में भी पढ़ा है। समूह आधारित शिक्षण अधिगम के प्रकार, types of group based teaching learning mode, this is very important. सबसे पहला प्रकार है सहकारी शिक्षण अधिगम, कोऑपरेटिव टीचिंग learning मोड। दूसरा है सहयोगात्मक शिक्षण अधिगम, कोलाबोरेटिव टीचिंग learning मोड। इसके लिए मैंने अलग से वीडियो बनाया है जिसमें आप विस्तार से देखेंगे कि सहकारी और सहयोगात्मक शिक्षण अधिगम मोड क्या होता है।
समूह आधारित शिक्षण अधिगम के उदाहरण, example of group based teaching learning. अब हम देखेंगे कि समूह आधारित शिक्षण अधिगम के अंतर्गत कौन-कौन से तरीके या विधि का प्रयोग किया जाता है। सबसे पहले है सामूहिक चर्चा, ग्रुप डिस्कशन। सामूहिक चर्चा में छात्र सहयोगपूर्वक एक दूसरे से किसी समस्या पर विचार करते हैं, डिस्कशन करते हैं और शिक्षक उस विषय पर छात्रों को वार्तालाप, डिस्कशन करने के लिए प्रेरित करता है। नेक्स्ट है खेल विधि, गेमिंग। खेल विधि में शिक्षण अधिगम की प्रक्रिया खेल के द्वारा होती है, खेल खेल में होती है। नेक्स्ट है रोल प्ले विधि, role play method. Role play विधि में कक्षा को छोटे-छोटे समूह में बांट दिया जाता है और शिक्षक और छात्र दोनों को रोल प्ले करने होते हैं, अभिनय करना होता है और उसी के द्वारा शिक्षण अधिगम की प्रक्रिया संचालित होती है। नेक्स्ट है परियोजना विधि, प्रोजेक्ट मेथड। इस विधि में छात्रों के सामने एक समस्या प्रस्तुत कर दी जाती है और छात्र उसका हल निकालने का प्रयास करता है। इसमें छात्र अपनी रुचि व इच्छा के अनुसार कार्य करता है। नेक्स्ट है यथार्थवाद विधि, सिमुलेशन। सिमुलेशन का अर्थ है भूमिका निर्वाह, रोल प्ले करना या कहें नकल करना। किसी कृत्रिम परिस्थिति में, आर्टिफिशियल सिचुएशन में बिल्कुल यथार्थ यानी कि रियल जैसा कार्य करना, शिक्षण करना यथार्थवाद शिक्षण कहलाता है। तो इस तरह से आज हम लोगों ने समूह आधारित शिक्षण अधिगम के बेसिक कॉन्सेप्ट को जाना। इसके बाद हम उसके विभिन्न प्रकारों को डिटेल में देखेंगे, जो आपको नेक्स्ट वीडियो में देखने को मिलेगा। तो आज के लिए इतना ही। अब मैं आप लोगों से विदा लेना चाहूँगी। धन्यवाद।